नमस्कार मित्रों, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो तुला राशि वालों, कैसा रहेगा अक्टूबर का ये महीना? यकीन मानिए, दुश्मन आपकी मुट्ठी में कैद होगा और आपका बाल भी बाका नहीं कर पाएगा। सूर्य, मंगल और शुक्र जैसे तीन बड़े ग्रह इस माह में अपना राशि परिवर्तन करेंगे, जिसका क्या सकारात्मक और क्या नकारात्मक असर आपके ऊपर पड़ेगा, वो बहुत जानने वाली बात है। शारदीय नवरात्रि भी हमें इसी महीने देखने को मिलेगी, जिसमें माता की आराधना का विशेष महत्व होता है। यानी कि अक्टूबर का ये महीना कई सुख, कई सौभाग्य को ला रहा है, त्योहारों को ला रहा है, लेकिन कहीं कहीं पर कुछ अशुभता छाई है जो कि नकारात्मक ग्रहों का नकारात्मक परिणाम है। तो आप वीडियो को अंत तक अगर देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा कि अक्टूबर के महीने में कौन सी गलतियाँ नहीं करनी हैं, कौन सी सावधानियाँ बरतनी हैं और कौन से उपाय मुझे करने हैं। सबसे पहले सच्चे शिवभक्त इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी, जय श्री महाकाल जरूर लिखे, आपके भी सारे रुके हुए काम बनेंगे। दोस्तों, अक्टूबर के इस महीने में खास तौर पर जो महिलाएं कामकाज करती है और घर भी संभालती है, वे छात्र जो पार्ट टाइम जॉब भी करते हैं और अपनी पढ़ाई भी देखते हैं, साथ ही साथ कुछ ऐसे लोग जो टारगेट बेस्ड काम करते हैं, कमीशन का काम करते हैं, उनके लिए यह महीना उम्दा है, ज़बरदस्त है, शानदार है। बेहतरीन शुभ समय आपके लिए रहेगा, चिंता आपको नहीं करनी है, आप बहुत अच्छी प्रगति प्राप्त करेंगे। और सबसे खास बात तो यह है कि भूमि भवन के जो सौदे काफ़ी समय से टले हुए थे, काफ़ी समय से आप सोच रहे थे कि भूमि का यह सौदा क्लियर हो जाए, तो वो अब चीज़ें क्लियर होगी, क्योंकि तीन बड़े ग्रह अपना राशि परिवर्तन कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं शुभ परिणाम तो आएगा। शुक्र से नहीं आया तो मंगल से आएगा, मंगल से नहीं आया तो सूर्य से आएगा। लेकिन भूमि भवन का विवाद आज नहीं तो कल इस महीने में सुलझने वाला है। बस ये आपके लिए बहुत बढ़िया बात है। साथ ही साथ दोस्तों, यात्रा नए संपर्क और लाभ को बढ़ाने वाली साबित होगी। छात्रों को परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी में विशेष कामयाबी मिलेगी और घर परिवार से जुड़ा कोई बड़ा फैसला अगर आप लेने जा रहे हैं तो परिजनों के साथ थोड़ा बहुत विचार विमर्श आपको ज़रूर करना है। यूँ नहीं कि बिना किसी सोचे समझे, बिना किसी की सलाह के आप बड़ा फैसला ले लें, ऐसा आप ना करें।
यदि दोस्तों आप अपने आलस्य और अपने अभिमान, इन दो चीज़ों पर काबू पाने में सक्षम हो जाते हैं, कामयाब हो जाते हैं, तो आपके कई बिगड़े काम बन सकते हैं या जो भी अड़चने थी वो ख़त्म हो सकती है। इंसान का आलस्य उसे मेहनती नहीं बनने देता और इंसान का अभिमान कभी भी उसे झुकने नहीं देता। लेकिन जीवन में समय समय पर झुकना और साथ ही साथ अपने आलस्य को त्याग कर मेहनत करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। एक मेहनती इंसान कभी भी भाग्य भरोसे नहीं बैठता, क्योंकि वो अपनी मेहनत को हथियार बनाकर जीवन में सदैव आगे बढ़ता है। साथ ही साथ दोस्तों, व्यवसाय में लाभ होगा, मार्केट में आपकी पहचान, आपका सम्मान बढ़ने वाला है। प्रेम संबंधों की दृष्टि से भी समय काफ़ी अनुकूल है। यदि आप किसी के सामने अपने प्रेम का प्रस्ताव रखने की सोच रहे हैं तो ऐसा करने पर आपकी बात बन सकती है, क्योंकि शुक्र ग्रह का बेहतरीन प्रभाव प्रेम जीवन के लिए है और वहाँ पर काफ़ी सकारात्मकता छाई है और संभावना हाँ की बहुत ज़्यादा नज़र आ रही है। पारिवारिक दृष्टिकोण से अगर हम देखें तो आपको ये चीज़ समझनी होगी कि ज़रूरी नहीं है कि हमेशा हमें सभी का सहयोग मिले। कभी-कभी कुछ निर्णय खुद के बलबूते पर भी लेने पड़ सकते हैं या किसी का मन दुखा कर भी लेने पड़ सकते हैं, तो वहाँ खुद को थोड़ा सा कठोर रखने की ज़रूरत है। इमोशनल होकर, भावनाओं में बहकर आप अपने हाथों अपने पैरों पर कुल्हाड़ी न मारें। कामकाजी महिलाओं के लिए ये समय बेहतरीन है। बस आपको काम और घर, इन दोनों के बीच में तालमेल अच्छे से बिठाना होगा, क्योंकि इधर ज़्यादा व्यस्तता बढ़ी तो इधर ख़राब हो जाएगा, इधर व्यस्तता बढ़ी तो उधर ख़राब हो जाएगा। दोनों का मेलजोल कैसे बिठाना है वो चीज़ आपको प्रबंधित करनी है। अगर आप वाहन चला रहे हैं तो थोड़ा सावधानी के साथ चलाएं, अन्यथा चोट चपेट लगने की भी आशंका बन रही है, चूँकि मंगल का या राशि परिवर्तन हो रहा है। अपने गुस्से पर थोड़ा सा काबू रखिएगा। बात बात पर क्रोधित हो जाना और किसी को कुछ भी अपशब्द कह देना आपको बहुत बड़ी मुसीबत में डाल सकता है। अब दोस्तों, जैसे ही माह का मध्य भाग आएगा, अक्टूबर महीने का जैसे ही पंद्रह तारीख के बाद का समय आएगा, इस शुरुआत की अपेक्षा ये वाला भाग बहुत ज़्यादा शुभ रहेगा। काफ़ी समय से जो पुराना रोग उभरा हुआ था वो रोग अब दूर होगा। आप महसूस करेंगे जो बीमारी चिंता का कारण थी अब वो पल भर में कहीं ओझल हो गई है, यानी कि स्वास्थ्य के मामले में अंतिम पंद्रह दिन बहुत बेहतरीन साबित होंगे। लेकिन आपको किसी की आलोचना नहीं करनी है या किसी के मामले में दखल अंदाजी नहीं करनी है। आपको अपनी मस्ती में मग्न रहना है और बेवजह की परेशानियां नहीं झेलनी है। साथ ही साथ अपनी मार्केट में साख अगर आप बनाए रखना चाहते हैं तो अपने कॉम्पिटिटर से आपको कड़ा मुकाबला करना पड़ सकता है।
स्वजनों और शुभचिंतकों का सहयोग आपको प्राप्त होगा, जिससे आपके बने बढ़ाए बिगड़े काम भी बन जाएंगे। व्यवसाय के सिलसिले में यात्रा काफ़ी लाभप्रद होगी। और दोस्तों, प्रेम संबंधों में काफ़ी प्रगाढ़ता आने वाली है। लव पार्टनर के साथ हंसी खुशी भरे पल आप बिताएंगे और साथ ही साथ अचानक से कुछ बड़े खर्चे आपके सामने आएंगे। इन खर्चों को करना भी बहुत ज़रूरी होगा, लेकिन जितना ज़्यादा हो सके अपने हाथों को काबू में रखिएगा, क्योंकि बचत ही भविष्य की कमाई है। मौसमी बीमारियों को लेकर थोड़ा सतर्क रहें, अपने खान पान का ध्यान रखें, ऐसा ना हो कि ये चीज़ आपके महीने को बाधित कर दे। स्वास्थ्य अगर ख़राब हो गया तो काम नहीं कर पाएंगे, आराम आराम में दिन चला जाएगा। तो खान पान का आप ध्यान रखें। अब बात करेंगे इस महीने के अंत की कि अक्टूबर का अंत आखिरकार आपके लिए कैसा होगा। देखिए, शुरुआत से अगर पैसों को सीमित मात्रा में खर्च अगर करते चले जाएंगे तो अंत में आपके पास ठीक ठाक पैसा बचेगा, आप उससे घर चला लेंगे, कर्ज लेने की नौबत नहीं आएगी, लोन लेने की नौबत नहीं आएगी। तो सबसे पहले तो अपने समय का और अपने पैसों का प्रबंधन करके चलिएगा तो अंत बहुत अच्छा होगा। साथ ही साथ किसी कार्य को अधूरा छोड़कर नए काम को हाथ में नहीं लेना है। आपकी एक और ये सबसे बड़ी गलती नज़र आ रही है, वो काम तो पूरा होता नहीं जो आप कर रहे हैं, आप उसे छोड़ आप दूसरा काम हाथ में ले लेते हैं। तो यहाँ पर आप थोड़ा सा समझिए, थोड़ा सा संभलिए और उसी काम को दिल से करिए जिस काम को आप कर सकते हैं या जिस काम को आप करना चाहते हैं। इसी के साथ साथ दोस्तों, इस माह के अंत तक पैसों की किल्लत दूर हो सकती है, क्योंकि आर्थिक तौर पर हमें काफ़ी अच्छा यहाँ पर एक फल मिलेगा। लेकिन आप इतना ध्यान रखिएगा दोस्तों कि जो होता है अच्छे के लिए होता है। जब कुछ होता है हमारे जीवन में तो वो भगवान की मर्ज़ी से होता है, और जब कुछ नहीं होता है तो भी उनकी मर्ज़ी से होता है। तो हर चीज़ में आपको प्रसन्नता ढूंढनी है, हर चीज़ में आपके चेहरे पर मुस्कान होनी चाहिए। बहुत ज़्यादा खुशी आ जाए तो ज़्यादा खुश भी नहीं होना है, बहुत ज़्यादा दुख आ जाए तो वहाँ पर थोड़ा धैर्य भी रखना है। पारिवारिक सुख की दृष्टि से समय मध्यम फलकारी है। आपके भाई बहनों और माता पिता को लेकर किसी बात पर अनबन होने की संभावनाएं हैं। व्यवसाय में तमाम तरह की चुनौतियों से आपको जूझना पड़ सकता है। अपने बुद्धि और अपने विवेक से अगर काम लेंगे तो स्थितियाँ काफ़ी सुलझ जाएगी, परिस्थितियों के हल काफ़ी हद तक निकल जाएंगे। खुले हाथ खर्च करने की आदत से आपको बचना होगा। साथ ही साथ उधार लेने की नौबत न आए, इसलिए हमने आपको बताया है कि शुरू से लेकर अंत तक पैसों को किस रूप में आपको चलाना है। प्रबंधन करके चलेंगे धन का तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। कठिन समय में यही पैसा आपके काम आएगा। अब हम आपको दो उपाय बहुत ही महत्वपूर्ण बताने जा रहे हैं। अगर आप ये दोनों उपाय करते हैं तो आपको लाभ अपार मात्रा में प्राप्त होगा। सबसे पहला उपाय हम आपको सोमवार के लिए बता रहे हैं। चूँकि पितृपक्ष के दिन चल रहे हैं, इन सोलह दिनों में हमारे पितरों का ध्यान किया जाता है और हम जो भी दान पुण्य करते हैं वो हमारे पितरों को जाता है। तो मात्र सोलह दिन है दोस्तों, आप सभी अपने पितरों का ध्यान रखें।
एक लोटा जल में काले तिल मिला करके शिवलिंग पर अभिषेक करते हुए ओम पितृदेवताय नमः इस मंत्र का जाप करें। बहुत अच्छा ये उपाय है और ये जल आपके पितरों को प्राप्त होगा। और साथ ही साथ दोस्तों, गौ माता की सेवा आपको बहुत ज़्यादा करनी है। इस अक्टूबर के महीने में जितनी ज़्यादा गौ माता की सेवा आप करेंगे उतना अच्छा फल आपको मिलेगा, ये बात आप ध्यान रखिएगा। क्योंकि कई लोग पितृ पक्ष में भी अपने पितरों को याद नहीं करते, ये बहुत बड़ी उनकी भूल है, बहुत बड़ी नादानी है। इससे जितना आप बच कर रहेंगे उतना ही ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा। अब दोस्तों एक और शानदार और सटीक उपाय मंगलवार के लिए। मंगलवार के दिन दोस्तों आपको क्या करना है, हनुमान जी महाराज को चोला चढ़वाना है और ये चोला आपको चढ़वाना है चमेली के तेल में, इतना आप ध्यान रखिएगा। सच्चे मन से प्रार्थना करनी है, गुलाब की एक माला ले आइएगा, थोड़ा सा प्रसाद ले आइएगा, बूंदे के लड्डू या गुड़ चने का प्रसाद। आपकी जटिल से जटिल समस्या का भी सर्वनाश होगा। हमने किसी का कुछ उधार लिया ना किसी से कुछ कहा, फिर भी लोग हमसे जलते हैं। ये बड़ी ही आश्चर्यजनक विडंबना है। तो बड़ा ही संभल कर रहें, ज़्यादा किसी पर विश्वास ना करें, क्योंकि ये जो दुनिया है ये दोगले लोगों से भरी हुई है और ये दोगले लोग ज़िंदगी के किस पथ पर क्या आपको नुकसान पहुंचा दे ये कहा नहीं जा सकता। इसलिए किसी भी प्रकार का दिखावा या किसी भी चीज़ का घमंड ना करें, अन्यथा वो चीज़ आपके हाथों से चली जाएगी। देखिए, भगवान हमें कुछ देता है, लेकिन थोड़ा बहुत देने के बाद ये देखता है कि क्या ये व्यक्ति विनम्र रह पाता है, क्योंकि अक्सर मानव की फितरत है, थोड़ा बहुत पैसा उसके पास क्या आ गया, थोड़ा बहुत अस्तित्व उसके पास क्या आ गया, सम्मान क्या आ गया, वो घमंड करने लगता है और भगवान को यही नहीं पसंद। तो आने वाली जो बड़ी सफलता थी वो टल जाती है। लेकिन जो इंसान सफलता को पचाना जानता है, जो इंसान बहुत कुछ मिलने के बाद भी विनम्र रहता है, उसे और भी बहुत कुछ जीवन में मिलता है। यानी कि एक सब्र रखकर, यानी कि एक धैर्य रखकर और अपने आप को विनम्र रखकर आप जीवन में बहुत कुछ पा सकते हैं। व्यवसाय से जुड़े लोगों को बाज़ार में थोड़ी सी धाक जमा कर रखनी होगी, अपना नाम बना कर रखना होगा। देखिए, जो बारिश की बूंदें होती हैं वो जब नदियों में गिरती है, समुद्र में गिरती है, तो उसका क्या अस्तित्व, कौन उसे जानता है। लेकिन वही पानी की बूंद जब एक पत्ते पर गिर जाती है तो वो मोती की तरह चमकती है। अर्थात दोस्तों, भीड़ में अगर हम हैं तो हमारी पहचान गुमी हुई है, हमें कोई नहीं जानता। लेकिन अलग हट करके खड़े हैं तो हमारा भी नाम बनेगा, हमारा भी काम बनेगा। तो ये चीज़ें आपको समझनी होगी। अपनी वाणी और व्यवहार के चलते सालों से बने संबंधों में दरार भी आ सकती है, क्योंकि आपका स्वभाव वैसे बहुत अच्छा है, लेकिन अगर आपको कोई बात पसंद नहीं आती या किसी बात को लेकर अगर आप चिढ़ जाते हैं तो फिर आप बहुत ज़्यादा एबलेपने करने लगते हैं, फिर आप बहुत ज़्यादा सामने वाले के विरोधी बन जाते हैं। तो वहाँ पर थोड़ा सा संभालिए व्यवहार को, आपके लिए अच्छा रहेगा।
घर परिवार की समस्याओं का हल निकालते समय कोई भी ऐसा व्यक्ति आपके घर का है जो उसके विरोध में है या वो ये नहीं चाहता, तो उसकी भावनाओं की, उसकी अपेक्षाओं की अनदेखी आप बिल्कुल भी ना करें। कई बार दोस्तों ऐसा हो जाता है, हम जाने अनजाने में खुद से डिसीजन ले लेते हैं, परिवार के कुछ महत्वपूर्ण लोगों से नहीं पूछते और वो चीज़ उनके जीवन में मुसीबतें लाती है। वो चीज़ उन्हें हमेशा के लिए नाराज़ कर देती है और वो यही मन ही मन सोचते हैं कि ये तो मुझे अपना नहीं मानते। तो ऐसी समस्याएं आपके जीवन में हो सकती है, थोड़ा सा सतर्क रहिएगा। आपके निजी जीवन में, यानी कि जो आपका पर्सनल लाइफ है, वहाँ पर जिम्मेदारियाँ थोड़ी बढ़ने वाली हैं और उन जिम्मेदारियों को निभाने के लिए समय भी ज़्यादा ही देना पड़ेगा। तो तुला राशि वालों, आज की वीडियो में हमने बात करी है आने वाले पूरे महीने की। वीडियो में कोई भी बात अगर आपको पसंद आई है तो आप लाइक ज़रूर करें, कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखें, चैनल को करें सब्सक्राइब और बेल आइकन को करें प्रेस। अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।